NPO, Non-Fort Profitization, यानि ऐसी organization या ऐसी संस्ता जो profit के लिए काम नहीं करती है या social welfare के लिए काम करता है, जैसे trust, hospital, college, school यह सब क्या आपके? Non-Fort Profitization होते हैं, इनके भी financial year के last में financial statement तयार कियाता है क्यों? क्योंकि इसमें भी fund आते जाते हैं, इसमें भी पैसे का lending होता रहता है तो इनके भी तो हिसाब किताब जरूरी है, तो इनका भी हिसाब किताब किया रता है, एक financial year के last में और वो financial statement कौन कौन से होता है, तो वो financial statement होता है, receipt and payment account, income and expenditure account, और balance it यह तीन चीज़े बना जाते हैं, लेकिन हाँ, यह भी आपके किस base पे तायार कियाता है, तो यह तायार कियाता है आपके cash basis पे, यानि cash book के basis पे, क्योंकि यह cash और bank के थ्रूरीज में transaction होते हैं प्रूरीज में प्रम के जाते हैं